नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम NCERT की छठी कक्षा की हिंदी पुस्तक वसंत भाग एक के पाठ बारह संसार पुस्तक है के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न है, लेखक ने प्रकृति के अक्षर किन्हें कहा है? तो लेखक ने प्रकृति के अक्षर किन्हें कहा है? प्रकृति की जितनी भी चीजें हैं, पेड़ पौधे, पत्थर, पहाड़, समुद्र, नदियां, जंगल, जानवरों की हड्डियां, इन सभी को लेखक ने प्रकृति के अक्षर कहा है। दूसरा प्रश्न है, लाखों करोड़ों वर्ष पहले हमारी धरती कैसी थी? लाखों करोड़ों वर्ष हमारी धरती बहुत गर्म थी और धरती के गर्म होने के कारण यहाँ कोई भी प्राणी जीवित नहीं रह सकता था। बहुत दिनों तक इसमें कोई भी आदमी नहीं था और आदमियों से पहले सिर्फ जानवर थे और जानवरों से पहले एक समय ऐसा भी था जब इस धरती पर कोई जानदार चीज नहीं थी। फिर धीरे धीरे इस संसार में वनस्पतियां आई, जीव जंतु आए, जानवर आए और कई हजार वर्षों बाद आदमी की उत्पत्ति हुई। अगला प्रश्न है, दुनिया का पुराना हाल किन चीजों से जाना जाता है? कुछ चीजों के नाम लिखो। तो प्रश्न संख्या एक और तीन का उत्तर जो है वो लगभग समान ही है। आ, तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे कि दुनिया का पुराना हाल पेड़ पौधों, पहाड़, समुद्र, नदियों, जंगलों, जानवरों की पुरानी हड्डियों, पत्थर के टुकड़ों आदि प्राकृतिक चीजों से जाना जा सकता है। अगला प्रश्न, गोल चमकीला रोड़ा अपनी क्या कहानी बताता है? तो गोल चमकीला रोड़ा अपनी क्या कहानी बताता है कि वो पहले गोल चमकीला रोड़ा नहीं था, वो क्या था? पहले वो एक चट्टान था और चट्टान का एक टुकड़ा था जो नोकीला था और खुरदुरा था। बारिश के पानी में बहकर वह छोटी घाटी तक आया। पहाड़ी नाले ने उसे ढकेल कर छोटे से दरिया में पहुंचा दिया और वहां से बहते बहते वह बड़े दरिया में पहुंचा और पानी के साथ निरंतर ढकेले जाने के कारण लुढ़कते लुढ़कते उसके किनारे घिस गए और वह चिकना चमकदार व गोल हो गया। अगला प्रश्न है, गोल चमकीले रोड़े को यदि दरिया और आगे ले जाता तो क्या होता? गोल चमकीले रोड़े को अगर दरिया और आगे ले जाता तो वह छोटे होते होते अंत में बालू का कण बन जाता, क्योंकि वो पानी के पेंदे में नीचे लुढ़कता रहता लुढ़कता रहता और घिसते घिसते वो क्या बन जाता, बालू का एक कण बन जाता और समुद्र के किनारे पहुंचकर अपने जैसे रेत के अन्य कणों में मिल जाता या अपने भाई बहनों से मिल जाता, जहां एक सुंदर बालू का किनारा बन जाता जिसपे छोटे छोटे बच्चे खेलते, बालू के घरौंदे बनाते और लोग उस रेत को विभिन्न कामों में प्रयोग करते, क्योंकि जो समुद्र के किनारे रेत होती है वो केवल मात्र बच्चों के खेलने या वहाँ पर आने वाले पर्यटकों के लिए नहीं होती, बल्कि वहाँ की रेत जो है वो कई कामों में इस्तेमाल की जाती है। जैसे कि हम जिस घर में अभी रहते हैं उन घरों में रेत का इस्तेमाल किया जाता है, घर बनाने के लिए रेत का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी रेत के कई इस्तेमाल हैं जहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है। नेहरू जी ने इस बात का हल्का सा संकेत दिया है कि दुनिया कैसे शुरू हुई होगी। उन्होंने क्या बताया है पाठ के आधार पर लिखो। तो इसके उत्तर में हम क्या लिखेंगे कि नेहरू जी ने बताया है कि यह पृथ्वी लाखों करोड़ों वर्ष पुरानी है और यह पृथ्वी बहुत गर्म थी, इस पर कोई जानदार चीज नहीं थी, किसी भी जीव जंतु का कोई अस्तित्व नहीं था। पहले ना यहाँ कोई आदमी था ना जानवर थे, और क्योंकि धरती बहुत गर्म थी तो यहाँ कोई रह ही नहीं सकता था। लेकिन धीरे धीरे समय में बदलाव आया, ये धरती थोड़ी ठंडी हुई, यहाँ का वातावरण ऐसा हुआ जिसमें धीरे धीरे वनस्पतियां पैदा हुई, फिर छोटे छोटे जीव जंतु पैदा हुए और उसके बाद अंत में मनुष्य आए और इस तरह दुनिया की शुरुआत हुई। तो इस उत्तर को आप अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, लगभग हर जगह दुनिया की शुरुआत को समझाती हुई बहुत सारी कहानियां प्रचलित हैं, तुम्हारे यहाँ कौन-कौन सी कहानियां हैं? तो यहाँ पर एक दो का वर्णन मैंने किया है और एक को मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। और अगर आपको कोई और भी कहानी आपने अगर दुनिया के बारे में सुनी है तो आप इसके उत्तर में वो भी लिख सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने आ, लिखा है, हमारे यहाँ यह कहानी प्रचलित है कि यह धरती पहले सूर्य का ही अंग थी। अंतरिक्ष में आए किसी परिवर्तन के कारण यह सूर्य से अलग हो गई और यह भी सूर्य की तरह आग का गोला थी। करोड़ करोड़ों वर्ष में जाकर यह ठंडी हुई, फिर इस पृथ्वी पर वनस्पतियां पैदा होने लगी। इसके बाद ही जानवर और इंसान अस्तित्व में आए। और दूसरी कहानी ये भी प्रचलित है कि इस दुनिया की शुरुआत ईश्वर ने की और उसी ने सृष्टि के क्रम को आगे बढ़ाया। और एक और कहानी भी बड़ी प्रसिद्ध है कि एक बार ऐसा हुआ कि पृथ्वी पर भयंकर प्रलय आ गया। सागर, नदियां, झील, इन सब ने अपनी हदें पार कर दी और सारा पानी पृथ्वी में चारों ओर भर गया और पृथ्वी में सब कुछ नष्ट हो गया। तब चारों तरफ केवल पानी ही दिखाई दे रहा था। ऐसे में केवल ऋषि मुनि ही बचे। ऋषि जो एक ऋषि थे मनु, जो कि ब्रह्मा के पुत्र थे, केवल वो बचे और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने यज्ञ करना प्रारंभ कर दिया। और जब गंधर्व कन्या शतरूपा जो है, जो स्वर्ग से ये सब देख रही थी, उसे लगा कि क्यों ना मैं पृथ्वी की हालत देख कर आऊं। और जब वो पृथ्वी की को देखने गई तो उसे उसने देखा कि चारों तरफ केवल मात्र पानी भरा हुआ है और पृथ्वी पर कुछ भी देखने लायक बचा ही नहीं है, कोई भी जीवन शेष नहीं है। तो उसी वक्त उसे हिमालय पर धुआं दिखाई दिया। तो उसने सोचा कि ये धुआं अगर आ रहा है, इसका मतलब कोई ना कोई तो जीवित है। तो शतरूपा ने जब देखा कि वहां पर ऋषि मनु जो हैं वो यज्ञ कर रहे हैं, तो उसे लगा कि मनु को अकेले छोड़कर जाना ठीक नहीं होगा और वो मनु के साथ वहीं रुक गई। तो मनु और शतरूपा से जितनी भी संतानें उत्पन्न हुई उनको मनुज का नाम दिया गया और ये कहा जाता है कि उन्हीं की संतान हम सब हैं, उन्हीं की संतानों से इस पृथ्वी की दोबारा से उत्पत्ति हुई, दोबारा से यहाँ पर इंसानों का आगमन हुआ और हम सब भी मनु और शतरूपा की ही संतान है। तो एक कहानी ये भी प्रचलित है। अगला प्रश्न है, तुम्हारी पसंदीदा किताब कौन सी है और क्यों? आप किसी भी पुस्तक के विषय में लिख सकते हैं, जो भी पुस्तक आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पर रामचरितमानस के विषय में लिखा है कि रामचरितमानस मेरी पसंदीदा किताब है क्योंकि आ, उन आ, क्योंकि उसमें क्या है, नीति, धर्म, व्यवहार, कर्तव्य, अकर्तव्य आदि के बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया है और किसके द्वारा लिखी गई है, गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा लिखी गई है। तो यहाँ पर कोई भी बच्चा अपनी किसी भी मनपसंद पुस्तक का नाम लिख सकता है। अगला प्रश्न है, मसूरी और इलाहाबाद भारत के किन प्रांतों के शहर हैं? यहाँ पर भारत का जो मानचित्र है वो दिखाया गया है। इसमें आप देखेंगे कि उत्तराखंड में मसूरी है और उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद है। यानी मसूरी जो है वो उत्तराखंड प्रांत का और इलाहाबाद उत्तर प्रदेश प्रांत का शहर है। अगला प्रश्न है, तुम जानते ही हो कि दो पत्थरों को रगड़कर आदि मानव ने आग की खोज की थी। उस युग में पत्थरों का और क्या-क्या उपयोग होता था? तो आदि मानव जो है वो पत्थरों का इस्तेमाल आग जलाने के अलावा किस-किस में करता था? मकान बनाने के लिए, हथियार व औजारों के रूप में, जानवरों का शिकार करने के लिए, मांस काटने के लिए, चमड़ा या वृक्ष की छाल छीलने के लिए आ, वो इनको औजारों के रूप में प्रयोग करता था। अगला प्रश्न जो है वो अनुमान और कल्पना का है। हर चीज के निर्माण की एक कहानी होती है, जैसे मकान के निर्माण की कहानी, कुर्सी, गद्दे, रजाई के निर्माण की कहानी हो सकती है। इसी तरह वायुयान, साइकिल अथवा अन्य किसी यंत्र के निर्माण की कहानी भी होती है। कल्पना करो यदि रसगुल्ला अपने निर्माण की कहानी सुनाने लगे तो वो क्या कहेगा? वो क्या कहेगा कि पहले वो दूध था, उस दूध से छेना बनाया गया, उससे गोल आकार दिया गया, चीनी की चाशनी में डालकर पकाया गया, फिर उसका नाम रसगुल्ला पड़ा। तुम भी किसी चीज के निर्माण की कहानी लिख सकते हो। इसके लिए तुम्हें अनुमान और कल्पना के साथ उस चीज के बारे में जानकारी एकत्र करनी होगी। तो यहाँ पर रसगुल्ले की जैसे छोटी सी कहानी है और इस पाठ के अंतर्गत हमने गोल चमकीले रोड़े की कहानी पढ़ी थी। तो यहाँ पर हम किसी भी चीज की कहानी लिख सकते हैं। मुझे रोटी बहुत पसंद है तो मैंने रोटी की कहानी लिखी।
तो रोटी अपनी कहानी में क्या बोलेगी? मैं रोटी हूँ, हल्की और फूली हुई गोल रोटी। मैं अपने बारे में तुम्हें कहानी सुनाती हूँ। मुझे पहले खेतों में गेहूँ के रूप में बोया गया, फिर मैं पौधे के रूप में अंकुरित हुई, फिर मुझमें अनाज की बालियाँ लगी, बालियों के पकने पर काट लिया गया, साफ़ सफ़ाई कर मेरा नाम गेहूँ पड़ गया, मुझे दुकानदारों को बेच दिया गया। जब मुझे चक्की में पीसा गया तो मेरा नाम आटा रखा गया। इसके बाद लोगों ने मुझे बाज़ार से खरीदा और घर ले जाकर मुझे आवश्यकता अनुसार पानी के साथ गूंथ दिया। फिर गोले बनाकर या लोइयाँ बनाकर मेरी आ, मुझे तवे या किसी तंदूर में सेका और मुझे गोल आकार दे दिया। उसके बाद मैं फूल गई और फिर मेरा नाम रोटी पड़ गया। तो इस प्रकार जैसे यहाँ पर रोटी की कहानी है, आप प्रकृति की किसी भी वस्तु की कहानी अपने अनुसार लिख सकते हैं। अगला है भाषा की बात। ये व्याकरण से संबंधित प्रश्न है। आ, पहला है, इस बीच वह दरिया में लुढ़कता रहा, नीचे लिख, नीचे लिखी क्रियाएँ पढ़ो, क्या इनमें और लुढ़कना में तुम्हें कोई समानता नज़र आती है? अब लुढ़कता, ढकेलना, गिरना और खिसकना, ये चारों क्रियाएँ हैं और चारों के जो अर्थ हैं वो अलग अलग हैं। तो हम वाक्य बनाकर देख लेते हैं कि ये चारों क्या हैं क्रियाएँ। जैसे यहाँ आप, जैसा पहला है, दवा की शीशी अलमारी से लुढ़क गई। आप देखेंगे दवा की शीशी लुढ़क गई, तो लुढ़कना क्या है? जैसे लुढ़कना यानी अपने आप ही लुढ़क जाना, तो दवा की शीशी अलमारी से लुढ़क गई। अगला ढकेलना, किसी को धक्का मार देना, राघव ने मोहन को सीढ़ियों से ढकेल दिया। गिरना, कोई चीज गिर जाना, जैसे किताब मेज पर रखी है और मेज से नीचे गिर गई। खिसकना, माधव ने खिसक कर मुझे बैठने की जगह दी, यानी अगर आप एक जगह पर बैठे हैं और आपके बैठने के पास थोड़ी सी जगह है तो आप खिसक जाते हैं। जैसे मेट्रो में आप जब ट्रेवल करते हैं तो आप कोई दूसरा पर्यटक आता है और वो ये कहता है कि मुझे थोड़ा सा स्थान दे दो, तो आप उसे थोड़ा सा स्थान दे देते हैं, तो आप खिसक जाते हैं, तो वो क्या हो जाएगा? खिसकना। अगला है चमकीला रोड़ा। यहाँ रेखांकित विशेषण चमक संज्ञा में इला प्रत्यय जोड़कर बना है। यहाँ चमकीला में क्या है? चमक संज्ञा है और इला जो है वो प्रत्यय है। तो निम्नलिखित शब्दों में यही प्रत्यय जोड़कर विशेषण बनाओ और इसके साथ उपयुक्त संज्ञाएँ लिखो। जैसे यहाँ पर है पत्थर, कांटा, रस और जहर। हमें इसमें क्या जोड़ना है? इला प्रत्यय जोड़ना है। इला प्रत्यय जोड़कर क्या बन जाएगा? पथरीला, कटीला, रसीला और जहरीला। जैसे यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक उदाहरण देख, आप देखेंगे पत्थर पथरीला बन गया और हमें कैसे बना सकते हैं? पथरीला रास्ता, कांटे का कटीला, कटीला मार्ग, रस रसीला, रसीला आम, जहर जहरीला भोजन या जहरीला सांप भी हो सकता है। और यहाँ पर चित्रों के माध्यम से दर्शाया गया है। आप देखेंगे पहले चित्र में ये कैसा रास्ता है? पथरीला रास्ता रास्ता। दूसरे चित्र में आप देखेंगे कैसे पौधे हैं, ये कटीले पौधे हैं। तीसरे चित्र में आप क्या देख रहे हैं? रसीला आम। और चौथे चित्र में आप क्या देख रहे हैं? जहरीला सांप।
अगला प्रश्न है, जब तुम मेरे साथ रहती हो तो अक्सर मुझसे बहुत सी बातें पूछा करती हो। ये जवाहरलाल नेहरू की पंक्ति थी जो वो इंदिरा गांधी को कह रहे थे। यह वाक्य दो वाक्यों को मिलाकर बना है। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने का काम जब तो तब कर रहे हैं, इसलिए इन्हें योजक कहते हैं। योजक के रूप में कभी कोई बदलाव नहीं आता, इसलिए ये अव्यय का एक प्रकार होते हैं। नीचे वाक्यों को जोड़ने वाले कुछ और अव्यय दिए गए हैं, उन्हें रिक्त स्थानों में लिखो। इन शब्दों से तुम भी एक एक वाक्य बनाओ। जो योजक है उसे हम समुच्चय बोधक भी कहते हैं और इंग्लिश में कंजक्शन कहते हैं। अब योजक और समुच्चय बोधक का काम क्या होता है? दो वाक्यों को जोड़ने के लिए जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं वो समुच्चय बोधक होते हैं। ये अव्यय होते हैं जो किसी भी परिस्थिति में नहीं बदलते। जैसे यहाँ पर हमें वाक्य दिए गए हैं, हमें केवल उसमें समुच्चय बोधक शब्दों को लगाना है। कृष्णन फिल्म देखना चाहता है परंतु मैं मेले में जाना चाहती हूं, तो यहाँ पर समुच्चय बोधक शब्द क्या हो गया? परंतु। मुनिया ने सपना देखा कि वह चंद्रमा पर बैठी है, यहाँ क्या है कि। छुट्टियों में हम सब या तो दुर्गापुर जाएंगे या जालंधर, तो यहाँ पर क्या हो गया? या तो। सब्जी काट कर रखना ताकि घर आते ही मैं खाना बना लूं, यहाँ पर समुच्चय बोधक क्या है? ताकि। यदि मुझे पता होता कि शमीना बुरा मान जाएगी तो मैं यह बात न कहती, यहाँ पर समुच्चय बोधक क्या है? यदि। इस वर्ष फसल अच्छी नहीं हुई इसलिए अनाज महंगा है, तो यहाँ पर समुच्चय बोधक क्या है? इसलिए। विमल जर्मन सीख रहा है न कि फ्रेंच, तो यहाँ पर समुच्चय बोधक क्या है? न कि। यहाँ ये वाक्य दिए गए थे जिनमें हमें समुच्चय बोधक शब्दों को भरना था, आ, लेकिन इस प्रश्न में कुछ शब्द दिए गए हैं जिनके वाक्य आपको स्वयं बनाने हैं। बल्कि, इसलिए, परंतु, कि, यदि, तो, न कि या ताकि। तो इन सभी से संबंधित वाक्य आप स्वयं बनाएंगे। ये उदाहरण थे जिनमें कि आपने इन समुच्चय बोधक शब्दों को भरा और इन्हीं के आधार पर आप अन्य वाक्यों को स्वयं निर्माण करेंगे। अगला है कुछ करने को और सुनना और देखना। आ, ये बच्चों आपकी खुद की ऑब्जर्वेशन है। आप अपने घर के आसपास कोई भी अगर म्यूजियम है, संग्रहालय है, तो वहां जाकर पुरानी चीज़ों को देख सकते हैं, उनकी ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। और सुनना और देखना के अंतर्गत NCERT की साइट पर श्रव्य श्रृंखला के अंतर्गत पिता के पत्र पुत्री के नाम और पत्थर और पानी की कहानी, ये दोनों ही हैं। वहां पर अगर आप इन्हें देखें तो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। और पुस्तकालय में आप अपने विद्यालय के पुस्तकालय में या कहीं बाहर भी किसी भी पुस्तकालय में अगर आपको ये पुस्तक मिलती है पिता के पत्र पुत्री के नाम, जो कि जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई है, तो आप इसे ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि इसमें उनतीस पत्रों का संग्रह है जो जवाहरलाल नेहरू ने इंदिरा को लिखे थे।
और ये पत्र उन्होंने अंग्रेजी भाषा में लिखे थे, जिसका टाइटल था letters from a father to his daughter, जिसका हिंदी अनुवाद प्रेमचंद जी के द्वारा किया गया था। तो बच्चों, आज हमने पाठ के प्रश्नोत्तर पर चर्चा की। अगली बार मैं एक नए वीडियो के साथ फिर उपस्थित होंगी। धन्यवाद।